Hello friends, welcome to my channel Rahul classes. आज हम लोग क्लास टेंथ एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे। क्वेश्चन है कि एक चतुर्भुज एबीसीडी एक विकर्ण परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं कि A O by B O equal to C O by D O है। दर्शाइए कि एबीसीडी एक समलंब मतलब ट्रेपीजियम है। तो बोला गया है कि एबीसीडी क्या है? एक क्वाड्रिलेटरल है, चतुर्भुज है। इसके विकर्ण, विकर्ण मतलब, विकर्ण मतलब होता है डायगोनल, इंग्लिश में इसको डायगोनल कहते हैं, हिंदी में इसको विकर्ण कहते हैं। परस्पर बिंदु ओ पर क्या करता है? प्रतिच्छेद करते हैं। ऐसे करते हैं कि A O by B O equal to C O by D O, मतलब इसके जो साइड के रेशियो हैं वो क्या हो जाते हैं आपस में, बराबर हो जाते हैं, ठीक है। A O by B O equal हो जाता है सी ओ बाई डी ओ का हो जाता है, ठीक है। तो आपको प्रूव करना है, दर्शाना है कि ए बी सी डी क्या है, एक समलंब है। तो हमने यहाँ पे एक समलंब ही बना दिया है। तो याद रखिएगा कि जो आपको प्रूव करने के लिए बोला जाए वही फिगर आप बनाइए। आपको बोला गया है समलंब प्रूव करने के लिए, ट्रेपीजियम प्रूव करने के लिए, तो हम क्या बनाएँगे, ट्रेपीजियम ही बनाएँगे, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब कुछ लोग बोलेंगे ट्रेपीजियम क्वाड्रिलेटरल है, अरे ट्रेपीजियम भी क्वाड्रिलेटरल ही है, trapezium is also a quadrilateral, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। चलिए आप देखते हैं आगे की तरफ क्या करेंगे इसको। आपके पास जो गिवन है, चलिए सबसे पहले इसको लिखते हैं। तो गिवन में जो दिया गया है वो क्या है, गिवन है आपके पास A O by B O equal है सी ओ बाई डी ओ का, ये आपके पास गिवन है। आपको क्या प्रूव करना है, तो लिखेंगे टू प्रूफ। इसको आप हिंदी में लिख सकते हैं दिया है, है ना, इसको लिख सकते हैं दिया है, और ये टू प्रूव आप लिख सकते हैं या आप इसको लिखेंगे सिद्ध करना है, है ना, जो लिखना है आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो टू प्रूफ क्या करना है आपको, A B C D, A B C D एक समलंब है। आपको ये प्रूव करना है कि ए बी सी डी क्या है, एक समलंब है, ट्रेपीजियम है। तो चलिए यहाँ से हम लोग प्रूव करते हैं, कोई कंस्ट्रक्शन नहीं करेंगे। कैसे प्रूव करेंगे चलिए देखते हैं। पहले थोड़ा सा जान लेते हैं, थोड़ा सा माइंड सेटअप करते हैं कि करेंगे कैसे। तो इसे करने से पहले थोड़ा सा आप जान लीजिए कि ट्रेपीजियम एक्चुअली क्या होता है, कि ट्रेपीजियम के जो ये जो साइड हैं दोनों, जैसे कि आप सी डी देख रहे हैं और ये ए बी देख रहे हैं, ये साइड है ये दोनों, तो ये दोनों आपस में क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं और ये पैरेलल नहीं होते। मतलब इसके अपोजिट साइड जो है, जैसे ये दोनों आपस में पैरेलल होते हैं और ये पैरेलल नहीं होते हैं, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ रहा है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर हम कैसे भी ए बी को पैरेलल कर दे सी डी के, ठीक है, कैसे भी हम अगर ए बी को सी डी के पैरेलल कर दे तो हम कह सकते हैं कि ए बी सी डी क्या है, एक समलंब है। तो इसके लिए पैरेलल करने के लिए कैसे हम पैरेलल करेंगे, यहाँ पे तो ना आपके पास अल्टरनेट मतलब एकांतर कोण दिया गया है, ना कुछ ऐसा एंगल दिया गया है जिससे हम क्या कर सके कि बोल सके कि चलो ये पैरेलल होगा। तो आपने पढ़ा था आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा कि जब दो पैरेलल लाइन के बीच, जब दो पैरेलल लाइन के बीच और एक ट्रांसवर्सल लाइन गुजरती है, मतलब जब दो समांतर रेखाओं के बीच जब एक तिर्यक रेखा गुजरती है, तो इसके ये एंगल और ये एंगल क्या होते हैं, अल्टरनेट एंगल होते हैं, मतलब एकांतर कोण होते हैं, यही होता है। लेकिन सपोज मान लीजिए कि ये दो पैरेलल नहीं दिया गया, सपोज मानिए कि ये पैरेलल नहीं दिया गया है, सिर्फ दो लाइन बना दिया गया है, ठीक है, और ये एक क्या है, लाइन खींचा गया है। तो अगर आपके पास गिवन है कि एंगल, ये मान लीजिए वन है, ये टू है, एंगल वन एंगल टू के इक्वल है, आपके पास पैरेलल नहीं दिया गया है और आपसे सिर्फ बोला गया है कि एंगल वन जो है एंगल टू के इक्वल है, तो आप यहाँ पे हम कह सकते हैं कि एंगल वन जो है एंगल टू के इक्वल है, तो कहीं ना कहीं ये क्या बना रहा है, एकांतर कोण बना रहा है, अल्टरनेट एंगल बना रहा है। तो इस तौर पे हम कह सकते हैं कि ये दोनों क्या होंगे आपस में, पैरेलल हो जाएँगे, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। तो ऐसे ही हम यहाँ पे क्या करेंगे कि कैसे भी अगर हम ये एंगल इस एंगल के इक्वल कर दे, है ना, तो ये क्या हो जाएँगे, अल्टरनेट एंगल हो जाएँगे, एकांतर कोण से हो जाएँगे। और जब ये एकांतर कोण होगा तो ऑटोमेटिक ये दोनों क्या होंगे, पैरेलल हो जाएँगे। और जब ये पैरेलल होंगे तो क्या हो जाएँगे, समलंब प्रूव हो जाएगा। तो यही मेरा क्या है, माइंड सेटअप है। आप चलिए करते हैं। तो इस दोनों को इक्वल कैसे करें, ये एंगल इस एंगल को इक्वल कैसे करें, तो इक्वल हम अगर हम इसको क्या करें, समरूप प्रूव कर दे, सिमिलर प्रूव कर दे, और सिमिलर प्रूव करने के बाद ये एंगल इस एंगल का क्या होगा, इक्वल होगा। क्यों होगा, सीपीएसटी से होगा, corresponding parts of similar triangle से हो जाएगा। तो चलिए ऐसे ही करते हैं। तो लिखेंगे ट्रायंगल एओबी तथा ट्रायंगल सीओडी में आपके पास दिया गया है A O by B O equal दिया गया है C O by D O. ये कहाँ से आया, तो ये आपको देना पड़ेगा रीजन कहाँ से आया, तो लिखेंगे दिया है, ये तो ऊपर में ही दिया गया था ना, हम थोड़ी अपने मन से लिखे, ऊपर दिया गया था। लेकिन आप गौर से यहाँ देखिए तो ए ओ बाई बी ओ, देखिए ए ओ बाई बी ओ, अब प्रॉब्लम यहाँ पे ये क्रिएट हुआ कि एक ही ट्रायंगल, अगर मान लीजिए दो ट्रायंगल हमको प्रूव करना है कॉन्ग्रुएंट, तो मुझे, सॉरी कॉन्ग्रुएंट नहीं सिमिलर, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये साइड मतलब इस ट्रायंगल का एक साइड और इस ट्रायंगल का एक साइड कोई लेना होगा, है ना। लेकिन यहाँ पे तो एक ही ट्रायंगल का दोनों हो रहा है तो मुश्किल हो गया। मान लीजिए कि ए ओ बाई ओ सी होता तब ठीक था, क्योंकि दोनों ट्रायंगल का एक ट्रायंगल का ओ ए ओ आ गया और एक ट्रायंगल का ओ सी आ गया, तो तब तो ठीक था। लेकिन यहाँ पे ए ओ बाई बी ओ एक ही ट्रायंगल में, बात समझ में आ रही है ना, तो ऐसे हो गया। तो इसको हम कैसे करेंगे, तो चलिए देखते हैं। इसको हम क्या ऐसे लिख सकते हैं, A O by C O equal to B O by D O. तो कुछ लोग बोलेंगे अपने मन से लिख दिए क्या, मन से नहीं लिखे हैं, बस समझते हैं कि इसको हम ऐसे क्यों लिखें। सपोज मान लीजिए कि आपके पास यहाँ पे हम समझा रहे हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखते हैं थोड़ा सा, देखिए यहाँ पे अगर आपके पास फोर बाई फाइव है, ठीक है, और इक्वल दिया गया है सिक्स बाई थ्री, मान लीजिए ना, दिया गया है। अब एक क्वेश्चन में बोला गया है आपको, सपोज मान लीजिए कि क्वेश्चन में बोला गया है कि यहाँ जो फाइव है ना, यहाँ फाइव नहीं होना चाहिए, सिक्स होना चाहिए। तो कुछ लोग बोलेंगे यार पॉसिबल ही नहीं है, सिक्स कैसे ले लेंगे हम। तो सिक्स ले सकते हैं, आप उसको बना सकते हैं कैसे, देखिए जब आप इसको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन गुना करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, आप इसको लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री और इसको लिख सकते हैं फाइव इंटू सिक्स। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते ये बताइए, यहाँ तक लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। और जब ये लिख देंगे तो मुझे ये बताइए कि फोर इंटू थ्री लिखिए या थ्री इंटू फोर लिखिए, क्या है कोई दिक्कत? आंसर तो वही आएगा। बात समझ में आ रही है ना? फोर इंटू आप थ्री लिखे या थ्री इंटू फोर लिखे, आंसर सेम ही आएगा कि अलग आएगा? सेम ही आएगा। तो ये जो फोर बाई फाइव है, तो अच्छा ये जो फाइव और सिक्स है, क्या मैं सिक्स को अगर पहले लिख दूं और फाइव को बाद में लिख दूं तो क्या कोई दिक्कत है? कुछ नहीं दिक्कत है। हमने क्या किया है कि फाइव इंटू सिक्स था ना, हमने सिक्स इंटू पहले यहाँ पे सिक्स दे दिया, यहाँ फाइव दे दिया, बात तो सेम है ना, इसीलिए हमने यहाँ पे किया है। बी ओ है ना, बी ओ सी ओ, तो हमने सी ओ को यहाँ रख दिया, बी ओ को वहां रख दिया, क्या दिक्कत है? यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको, है ना। चलिए, इसलिए हमने ऐसा किया है। इसके बाद देखिए आप गौर से, ए ओ बाई सी ओ, चलिए मिल रहा है, ये साइड ये साइड है ना। इसका देखिए B O by D O, अब देखिए साइड्स के रेशियो मिल गए, दो साइड के रेशियो मिले हुए हैं। चलिए ठीक है, दो साइड के रेशियो मिल गए हैं। अब मुझे एक और चाहिए, तो देखिए ना एंगल, देखिए एक ये एंगल देख रहे हैं, ये एंगल, तो ये एंगल है, तो आप लिख सकते हैं कि angle A O B equal होगा एंगल सी ओ डी का, A O B C O D का इक्वल होगा। होगा किसके लिए होगा, रीजन देंगे, शीर्षाभिमुख कोण। इस क्यों होता है, हिंदी में कहते हैं शीर्षाभिमुख कोण, और आप इंग्लिश में लिखना चाहेंगे तो वर्टिकली अपोजिट एंगल लिखते हैं, इसको हम हिंदी में ही लिखते हैं शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है, भिमुख कोण। इसके कारण ऐसा होता है, इंग्लिश में क्या लिखेंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। अब देखिए ये साइड का रेशियो इस साइड के बराबर हो गया, ये साइड इस साइड के, और ये जो है क्या हो गया, नहीं ये जो है क्या हो गया, एंगल एंगल इक्वल हो गया। तो कहीं ना कहीं देखिए side angle side, side angle side, इधर भी साइड एंगल साइड, तो साइड एंगल साइड से क्या होंगे, ये ये सिमिलर हो गए। तो आप लिख सकते हैं कि triangle A O B similar होगा, मतलब समरूप होगा ट्रायंगल सी ओ डी का। किस लिए होगा, कौन से रूल, तो साइड एंगल साइड रूल से ये क्या हो जाएंगे, हो जाएंगे समरूप। अब जब ये समरूप हो गए तो ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा कि नहीं होगा, होगा, सीपीसीटी से होगा। तो आप लिख सकते हैं angle O A B equal होगा एंगल ओ सी डी का, किसके कारण, सीपीएसटी से होगा, सॉरी वहां पे सीपीसीटी हम बोल दिए थे, सीपीएसटी से होगा, corresponding parts of similar triangle से होगा, ठीक है।
अब जब ये दोनों आपस में इक्वल हो गए तो आप कह सकते हैं ये दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल है कि नहीं है? अल्टरनेट है तो आप लिख दीजिए यहाँ पे ऐसे लिखेंगे ये दोनों कोण, कौन दोनों, ये दोनों, ये दोनों कोण, कोण मतलब एंगल, ये दोनों कोण एकांतर कोण है। अल्टरनेट एंगल को ही क्या कहते हैं, एकांतर कोण कहते हैं, ठीक है, एकांतर कोण है। इसलिए आप कह सकते हैं कि ए बी जो है वो पैरेलल हो जाएगा किसके, सी डी का। और जब ए बी पैरेलल हो जाएगा सी डी का तो आप कह सकते हैं कि A B C D, A B C D एक समलंब है। क्या है ये, ट्रेपीजियम है, एक समलंब है। यही आपका क्या था, प्रूफ था। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो दिल से लाइक करें, मेरे चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नए वीडियो आपको जल्द से जल्द मिले। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, तब तक के लिए good night, take care and bye, thank you.